Hello everyone, welcome to ready exam. दोस्तों, आज के इस वीडियो में भौतिक विज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे, इसलिए वीडियो को अंत तक देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। एक हार्स पावर में कितने वाट होते हैं? तो कितने वाट होते हैं? सात सौ छियालीस वाट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, किलोवाट घंटा किस राशि का मात्रक है? तो किलोवाट घंटा ऊर्जा का मात्रक है। किस राशि का मात्रक है? ऊर्जा का मात्रक। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक नैनोमीटर में कितने मीटर होते हैं? तो दस की घाते माइनस नौ मीटर होते हैं। कितने होते हैं? दस की घाते माइनस नौ मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाश के तरंग दैर्ध्य की इकाई क्या है? तो प्रकाश के तरंग दैर्ध्य की इकाई एंगस्ट्रॉम है। क्या है? एंगस्ट्रॉम। एक एंगस्ट्रॉम में कितने मीटर होते हैं? तो दस की घाते माइनस दस मीटर होते हैं। कितने होते हैं? दस की घाते माइनस दस मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्पादित बिजली के नापने की इकाई क्या है? तो उत्पादित बिजली नापने की इकाई क्या है? मेगावाट। क्या है? मेगावाट। नेक्स्ट क्वेश्चन, नौ संचालन में प्रयुक्त दूरी की इकाई क्या है? तो नौ संचालन मतलब जो जहाज वाले होते हैं, नेवी वाले, वो किस दूरी का उपयोग करते हैं? नॉटिकल मील का उपयोग करते हैं। किसका? नॉटिकल मील का। नेक्स्ट क्वेश्चन, ध्वनि की प्रबलता की इकाई क्या है? तो ध्वनि की प्रबलता की इकाई डेसिबल है। क्या है? डेसिबल। नेक्स्ट क्वेश्चन, पारिस्थितिक दबाव की इकाई क्या है? तो पारिस्थितिक दबाव की इकाई क्या है? बार है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, तेल का एक बैरल लगभग कितना होता है? तो तेल का एक बैरल एक सौ उनसठ लीटर के बराबर होता है। कितना होता है? एक सौ उनसठ लीटर के बराबर। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, लंबाई की न्यूनतम इकाई क्या है? तो लंबाई की न्यूनतम इकाई फर्मी मीटर है। एक फर्मी मीटर में कितने मीटर होते हैं? तो दस की घाते माइनस पंद्रह मीटर होते हैं। कितने होते हैं? दस की घाते माइनस पंद्रह मीटर होते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, जल बहाव की दर मापने की इकाई क्या है? तो जल बहाव की दर मापने की इकाई क्यूसेक है। क्या है? क्यूसेक। इससे हम जल बहाव की दर माप सकते हैं। अगला क्वेश्चन, वायुमंडल के ओजोन परत की मोटाई नापने वाली इकाई क्या है? तो डॉप्सन है। क्या है? डॉप्सन। मतलब वायुमंडल में जो ओजोन परत है उसकी हम मोटाई नाप सकते हैं किससे? डॉप्सन इकाई से। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, सोनार में किन तरंगों का प्रयोग करते हैं? सोनार में पराश्रव्य तरंगों का प्रयोग करते हैं। किन तरंगों का? पराश्रव्य तरंगों का। तो सोनार के हम फुल फॉर्म की बात कर लेते हैं, तो सोनार का फुल फॉर्म क्या होता है? तो इसका होता है साउंड नेविगेशन रेंजिंग। क्या होता है? Sound navigation ranging. Next question, ध्वनि की तीव्रता को मापने वाला यंत्र है। ध्वनि की तीव्रता को मापने वाला यंत्र ऑडियोमीटर है। क्या है? ऑडियोमीटर। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, वायु की गति किस यंत्र द्वारा मापी जाती है? तो वायु की गति एनीमोमीटर द्वारा मापी जाती है। किसके द्वारा? एनीमोमीटर। जैसे अभी हाल ही में एक तूफान आया था निसर्ग, उसकी गति मापी गई थी, तो इसी यंत्र के द्वारा मापी गई थी, एनीमोमीटर के द्वारा ही। नेक्स्ट क्वेश्चन, सोलर रेडिएशन किस यंत्र द्वारा मापते हैं? तो सोलर रेडिएशन पायरहेलियोमीटर द्वारा मापते हैं। किससे? पायरहेलियोमीटर के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैनोमीटर नामक यंत्र से क्या मापते हैं? तो मैनोमीटर नामक यंत्र से गैसों का दाब मापते हैं। क्या मापते हैं? गैसों का दाब। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह थर्मामीटर जो 2000 डिग्री सेंटीग्रेड मापने हेतु उपयुक्त हो वह है तो पूर्ण विकिरण पायरोमीटर, अर्थात उच्च ताप किस यंत्र से मापते हैं? तो पायरोमीटर से मापते हैं। किससे? उच्च, उच्च ताप पायरोमीटर से मापते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, महासागर में डूबी हुई वस्तुओं की स्थिति जानने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो सोनार का प्रयोग किया जाता है, सोनार यंत्र का। और सोनार में पराश्रव्य ध्वनि, पराश्रव्य तरंगों का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत धारा किस यंत्र द्वारा मापी जाती है? तो विद्युत धारा अमीटर के द्वारा मापी जाती है। किसके द्वारा? अमीटर के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दूध के घनत्व को किसके द्वारा मापा जाता है? तो दूध के घनत्व को लैक्टोमीटर के द्वारा मापते हैं। किसके द्वारा? लैक्टोमीटर के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायुमंडल की सापेक्ष आर्द्रता किसके द्वारा नापी जाती है? तो वायुमंडल की जो सापेक्ष आर्द्रता होती है वो हाइग्रोमीटर के द्वारा मापते हैं। किसके द्वारा? हाइग्रोमीटर के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायुमंडलीय दाब को मापने में किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? तो बैरोमीटर का उपयोग करते हैं। किसका? बैरोमीटर का। अगला क्वेश्चन, भूकंप की तीव्रता किस पैमाने में मापी जाती है? तो भूकंप की तीव्रता रिएक्टर पैमाने पर मापते हैं। किसमें? रिएक्टर पैमाने पर। अगला क्वेश्चन, फाइदोमीटर का उपयोग क्या मापने में किया जाता है? तो समुद्र की गहराई मापने में किया जाता है। जैसे मेरियाना ट्रेंच, इन सब की जो गहराई होती है तो फाइदोमीटर से ही मापते हैं। समुद्र तल से विमानों की ऊंचाई किस यंत्र द्वारा मापते हैं? तो अल्टीमीटर के द्वारा मापते हैं। अगर आकाश में कोई भी विमान उड़ रहा है तो उसकी किस कितनी ऊंचाई पर उड़ रहा है तो किससे मापते हैं? अल्टीमीटर के द्वारा ही मापते हैं कितनी ऊंचाई तक वो चला गया है। अगला क्वेश्चन, झूठ का पता लगाने वाला यंत्र किस नाम से जाना जाता है? तो पॉलीग्राफ के नाम से जाना जाता है। तो इस यंत्र से हम झूठ का पता लगा सकते हैं कौन व्यक्ति झूठ बोल रहा है कौन नहीं बोल रहा है। अगला क्वेश्चन, घूमती हुई वस्तुओं की गति नापने वाला यंत्र है तो क्या है? गायरोस्कोप। अगर कोई वस्तु घूम रही है तो उसकी हम गति माप सकते हैं किससे? गायरोस्कोप से। अगला क्वेश्चन, वॉशिंग मशीन किस सिद्धांत पर कार्य करती है? तो वॉशिंग मशीन अपकेंद्रण के सिद्धांत पर कार्य करती है। किसके? अपकेंद्रण के सिद्धांत पर। अगला क्वेश्चन, विस्थापन कैसी राशि है? तो विस्थापन सदिश राशि है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत बार पूछा गया है ये। अगला क्वेश्चन, सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना कठिन है, क्यों? तो क्योंकि बर्फ में सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होता है। तो बर्फ में घर्षण कम होता है किसकी अपेक्षा? सड़क की अपेक्षा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऊर्जा संरक्षण का आशय है। तो ऊर्जा का ना तो सृजन हो सकता है और ना ही विनाश, अर्थात ऊर्जा को न ही उत्पन्न किया जा सकता है और न ही नष्ट किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन, गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन किसने किया है? तो न्यूटन ने किया है। किसने? न्यूटन ने किया है। ने अगला क्वेश्चन, अंतरिक्ष यात्री निर्वात में सीधे खड़े नहीं रह सकते, क्यों? क्योंकि अंतरिक्ष में गुरुत्व नहीं होता है, इस कारण। यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो इसे सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि हमारे किसी भी नए वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। अगला क्वेश्चन, जब कोई वस्तु ऊपर से गिराई जाती है तो उसका भार होता है अपरिवर्तित रहता है, उसका भार क्या होता है? अपरिवर्तित रहता है। अगला क्वेश्चन, कृत्रिम उपग्रह पृथ्वी से स्पष्टता से ट्रैक किया जा सकता है, तो डॉपलर प्रभाव के द्वारा ट्रैक किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन, लोलक घड़ियां गर्मियों में सुस्त हो जाती हैं, क्यों? क्योंकि लोलक की लंबाई बढ़ जाती है, इस कारण लोलक घड़ियां गर्मियों में सुस्त हो जाती हैं। अगला क्वेश्चन, किसी लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को अपना भार कब अधिक मालूम पड़ेगा? जब लिफ्ट त्वरित गति में ऊपर जा रही हो, तब किसी लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को अपना भार अधिक मालूम पड़ेगा। अगर जब लिफ्ट त्वरित गति से नीचे आ रही हो तो उसका भार क्या होगा? शून्य। हमको पता चले, क्या पता चलेगा? शून्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं होने का क्या कारण है? तो इस पर गैस अणुओं का पलायन वेग उनके वर्ग माध्यमूल वेग से कम होता है। क्या होता है? इस पर गैस अणुओं का पलायन वेग उनके वर्ग माध्यमूल वेग से कम होता है। अगला क्वेश्चन, पृथ्वी का पलायन वेग कितना होता है? तो पृथ्वी का पलायन वेग ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर प्रति सेकंड होता है। कितना होता है? ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर प्रति सेकंड। अगला क्वेश्चन, किसी पिंड का भार पृथ्वी के किसी स्थान पर सर्वाधिक होता है? तो ध्रुवों पर सबसे अधिक होता है। अगला क्वेश्चन, वर्षा की बूंद की गोलाकार आकृति का कारण क्या है? तो पृष्ठ तनाव। वर्षा की जो बूंद होती है वो गोलाकार क्यों होती है? तो पृष्ठ तनाव के कारण होती है। अगला क्वेश्चन, साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब कैसा होता है? तो वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है। क्या होता है? वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है। अगला क्वेश्चन, ताप बढ़ने पर द्रव की श्यानता पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो ताप बढ़ने पर द्रव की श्यानता क्या होती है? घट जाती है। क्या होता है? घट जाती है। अगला क्वेश्चन, एक केश नली में जल की अपेक्षा एक तरल अधिक ऊंचाई तक चढ़ता है तो इसका क्या कारण है? तो इसका कारण है तरल का पृष्ठ तनाव जल की अपेक्षा अधिक है। जो अलग वाला तरल है उसका पृष्ठ तनाव अधिक हो जाता है जल की अपेक्षा, इस कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन, हवाई जहाज से यात्रा करते समय पेन से स्याही निकलने लगती है, इसका क्या कारण है? वायु दाब में कमी के कारण। क्या? वायु दाब में कमी के कारण। अगर जैसे जैसे हम ऊंचाइयों पर जाते हैं तो वायु दाब में कमी आने लगती है, तभी पेन से स्याही निकलने लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑटोमोबाइल्स के हाइड्रोलिक ब्रेक के कार्य करने का सिद्धांत क्या है? तो पास्कल का नियम। हाइड्रोलिक ब्रेक किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो पास्कल के नियम पर कार्य करता है। अगला क्वेश्चन, किस ताप पर पानी का घनत्व अधिकतम होता है? तो चार डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी का घनत्व अधिकतम होता है। अगर हम इसे केल्विन में बात कर लें तो इसको हम दो सौ सतहत्तर केल्विन कहेंगे। क्या कहेंगे? दो सौ सतहत्तर केल्विन। अगला क्वेश्चन, एक भारहीन गुब्बारे में 200 ग्राम जल भरा गया है तो इसका जल में भार कितना होगा? तो क्या होगा? शून्य होगा। क्या होगा? शून्य होगा। अगला क्वेश्चन, कौन सा तत्व सबसे पहले कृत्रिम रूप से उत्पादित किया गया था? तो टेक्नीशियम। क्या? टेक्नीशियम, ये एक रासायनिक तत्व है। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें ताकि उनको भी हेल्पफुल साबित हो सके।